Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग संपूर्ण हिंदी का प्रैक्टिस सेट वन कंप्लीट करेंगे, जिसमें से हम लोग थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। और ये सारे वही क्वेश्चन होंगे जो विगत वर्षों में जो एग्जाम हुए हैं उन्हीं से ये सारे क्वेश्चन लिए गए हैं। और आप लोग कमेंट करके बताना इसमें से आपको कितने क्वेश्चन आ रहे थे, आपकी तैयारी कैसे चल रही है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ता वर्ग का उच्चारण स्थान है। ये जो ता वर्ग वाले अक्षर होते हैं, ता था दाधा वाले, तो इनका उच्चारण कहाँ से होता है मुख में? तो इसका आंसर हो जाएगा दंत से होता है। कैसे होता है? दंत से होता है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, पा वर्ग का उच्चारण स्थान है। पा वर्ग का उच्चारण स्थान क्या होता है? ओष्ठ होता है। क्या होता है? ओष्ठ होता है। अब यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, चा वर्ग का उच्चारण स्थान है। जो चा वर्ग के अक्षर होते हैं उनका उच्चारण स्थान क्या होता है? तो उनका उच्चारण स्थान होता है तालु। क्या होता है? तालु होता है। अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया यहाँ पे, वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा वर्णमाला कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? वर्णमाला कहते हैं। अब यहाँ पे फाइव नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, छ, त्र और ज्ञ ये तीनों कौन सा व्यंजन है? ये तीनों आते हैं संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत। कौन से व्यंजन ये तीनों है? संयुक्त व्यंजन है। अगर पूछ लिया जाए कि संयुक्त व्यंजनों की संख्या कितनी होती है तो चार होती है, उसमें से एक ये जो स्रा होता है ये भी शामिल होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। अब आपसे सिक्स नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, पुस्तक कौन सा शब्द है? पुस्तक कैसा शब्द है? तो इसका आंसर हो जाएगा तत्सम शब्द है। कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है, मतलब शुद्ध शब्द है। उसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, आग कौन सा शब्द है? आग कैसा शब्द है? तो आग जो वो तद्भव शब्द है और इसका तत्सम क्या होता है? अग्नि होता है। क्या होता है? अग्नि होता है इसका, इसका जो तत्सम होता है। अब एट नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पृथ्वी कौन सा शब्द है? पृथ्वी कौन सा शब्द है? तो इसका आंसर हो जाएगा पृथ्वी भी जो है वह तत्सम शब्द है। कैसा शब्द है? तत्सम शब्द है।
उसके बाद नाइन नंबर पूछा गया आपसे क्वेश्चन, टेबल कौन सा शब्द है? टेबल कौन सा शब्द है? तो टेबल है विदेशज शब्द। कैसा है? विदेशज शब्द है। अब यहाँ पे टेन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, नाक कौन सा शब्द है? नाक कैसा शब्द है? नाक है रूढ़ शब्द। कैसा है? रूढ़ शब्द है। अब आपसे ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, फूल कौन सा संज्ञा है? फूल में कौन सी संज्ञा है? तो फूल में हो जाएगी जातिवाचक संज्ञा। कौन सी संज्ञा हो जाएगी? जातिवाचक संज्ञा हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, ईमानदारी कौन सी संज्ञा है? ईमानदारी कौन सी संज्ञा है? तो इसका आंसर हो जाएगा यह भाववाचक संज्ञा। कैसी संज्ञा है? भाववाचक संज्ञा है। अब यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लंबोदर कौन सा शब्द है? लंबोदर कैसा शब्द है? तो लंबोदर जो है वो योग रूढ़ शब्द है। कैसा है? योग रूढ़ शब्द है। और फोर्टीन नंबर क्वेश्चन अब यहाँ पूछा गया आपसे, सोना कौन सा संज्ञा है? सोना में कौन सी संज्ञा होगी? तो सोना एक पदार्थ है, तो इसमें से द्रव्यवाचक संज्ञा होगी। कौन सी होगी? द्रव्यवाचक संज्ञा होगी। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, मैं कौन सा पुरुष है? तो मैं जो है वह है उत्तम पुरुष। कौन सा पुरुष है? उत्तम पुरुष है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, आप जो है कौन सा सर्वनाम है? आप में कौन सा सर्वनाम है ये बताना है आपको। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, आप में निश्चयवाचक सर्वनाम है। कौन सा सर्वनाम है? निश्चयवाचक सर्वनाम है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, पुष्प कौन सा शब्द है? पुष्प कौन सा शब्द है? तो पुष्प जो है वह तत्सम शब्द है। कैसा है? तत्सम। अब यहाँ पे एटीन नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, ख्याल कौन सा शब्द है? ख्याल कैसा शब्द है? तो ख्याल है विदेशज शब्द। कैसा है? विदेशज शब्द है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, तेंदुआ कौन सा शब्द है? तेंदुआ कैसा शब्द है? तो तेंदुआ में है देशज शब्द। कौन सा शब्द है? देशज शब्द है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, गोल विशेषण है। गोल कैसा विशेषण है? तो गोल है गुणवाचक विशेषण। कैसा है? गुणवाचक विशेषण है। अब यहाँ पे ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, कोई विशेषण है, मतलब कोई में कौन सा विशेषण है? तो कोई में है सार्वनामिक विशेषण। कौन सा विशेषण है? सार्वनामिक विशेषण है। अब यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तुम जा रहे हो, तुम जा रहे हो ये कौन सा काल है? तो यह क्रिया क्या अभी प्रेजेंट टाइम में जारी है, तो इसमें कौन सा काल होगा? वर्तमान काल हो जाएगा। तो ये ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, नाक कौन सा लिंग है? नाक कौन सा लिंग है? तो नाक होता है जो है स्त्रीलिंग। नाक होती है बोलते होता नहीं बोलते, नाक होती है कैसी? स्त्रीलिंग होती है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब यहाँ पे ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, समास कितने प्रकार के होते हैं? तो समास होते हैं छह प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के होते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नवयुवक कौन सा समास है? नवयुवक में कौन सा समास है? तो नवयुवक में कर्मधारय समास। कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछा गया है, प्रतिदिन कौन सा समास है? प्रतिदिन में कौन सा समास है? तो प्रतिदिन में हो जाएगा अव्ययी भाव समास। कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव समास होगा। अब यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, देशभक्ति में कौन सा समास है? देशभक्ति में कौन सा समास है? तो देशभक्ति में हो जाएगा तत्पुरुष समास। कौन सा समास हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे जैसे कि देशभक्ति, तो इसको जब विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? देश की भक्ति। तो यहाँ पे जो कारक वाले विभक्ति वाले जो चिन्ह मिलते हैं तो इनमें सभी में क्या होता है? तत्पुरुष समास होता है। अब यहाँ पे ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, नीलकंठ कौन सा समास है? तो नीलकंठ में कौन सा समास है? बहुब्रीहि समास है। नीलकंठ का विग्रह करेंगे, नीला जिसका नीला जिसका कंठ, अर्थात किसकी बात हो रही है यहाँ पे? शंकर भगवान की बात हो रही है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पाप पुण्य में कौन सा समास है? तो पाप पुण्य में कौन सा समास, इसका आंसर हो जाएगा द्वंद्व समास। जहां पर भी योजक चिन्ह मिले वहां पे हमें उसका कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है।
अब यहाँ पे थर्टी नंबर और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया है, दोपहर कौन सा समास है? दोपहर में कौन सा समास है? तो दोपहर में है द्विगु समास। कौन समास है? द्विगु समास। जिस वर्ड में पहला जो शब्द है वो संख्यावाची मिल जाए, जैसे कि दोपहर में दो देखो मिल रहा है संख्यावाची है, तो इसमें कौन समास हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा।